अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है Rehan और गाइस आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा tecno camon nineteen pro five G की, जिसको ग्लोबली मार्केट में tecno ने लॉन्च कर दिया है और भाई स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग भी बाहर आ चुकी है, यानी कि हर चीज कंफर्म हो चुकी है, डिजाइन कंफर्म हो चुका है, बॉक्स का डिजाइन भी कंफर्म है, स्पेसिफिकेशन भी कंफर्म है। लेकिन ये चीज मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में क्लियर करूंगा, क्या ये स्मार्टफोन जो फाइव जी वाला वेरिएंट है पाकिस्तानी मार्केट में आएगा या फिर नहीं, ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में क्लियर करूंगा। सो मेक श्योर वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। और हाँ गाइस, वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर कीजिएगा, आप लोगों का एक लाइक मुझे काफी ज्यादा मोटिवेट करता है। सो इस वीडियो पे सिर्फ हंड्रेड लाइक्स गेम है, उम्मीद करता हूं आप लोग जल्द ही पूरा कर देंगे। और साथ ही अगर आप लोग चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके तो गाइस सबसे पहले डिस्कस करते हैं डिस्प्ले को। तो यहां पर सिक्स पॉइंट एट इंचेस का एक I P S panel दिया जाएगा with full H D plus resolution, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट होगा एंड भाई मिड पंच होल के साथ सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी, जिसकी मदद से आप लोग इजीली टेन एटी पी में वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो ओवरऑल अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो नो डाउट स्मार्टफोन का डिस्प्ले अच्छा होने वाला है, लेकिन यहां पर एक क्वेश्चन बनता है, ना तो स्मार्टफोन के अंदर एमोलेड डिस्प्ले है और ना ही थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी प्रोवाइड की गई है। इसकी वजह भाई फाइव जी चिपसेट है। बजट के अंदर भी लॉन्च करना है स्मार्टफोन को और फाइव जी चिपसेट भी देना है, तो भाई यहां पर कुछ ना कुछ चीजों के साथ तो कंप्रोमाइज करना ही पड़ेगा। तो भाई डिस्प्ले के साथ थोड़ा सा कंप्रोमाइज किया गया है। लेकिन tecno camon nineteen pro four G के अंदर आप लोगों को स्पेसिफिकेशन काफी ज्यादा तगड़ी देखने को मिलती है, लेकिन उसके अंदर आप लोगों को फोर जी चिपसेट देखने को मिलता है, इसके अंदर आप लोगों को फाइव जी चिपसेट देखने को मिलता है, इसीलिए बाकी चीजों के साथ कंप्रोमाइज किया गया है क्योंकि स्मार्टफोन को एग्रेसिव प्राइस में भी लॉन्च किया गया है ग्लोबली मार्केट में। क्या डिस्प्ले तो अच्छा है। अब बात करते हैं डिजाइन की, तो नो डाउट स्मार्टफोन का डिजाइन काफी ज्यादा खूबसूरत है। इस स्मार्टफोन में आप लोगों को tecno camon nineteen new, tecno camon nineteen जैसा ही डिजाइन देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई ये tecno camon nineteen pro five G है तो भाई tecno camon nineteen series वाला ही डिजाइन देखने को मिलेगा। नो डाउट डिजाइन तो काफी ज्यादा खूबसूरत है, मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा है डिजाइन। आप लोगों को ये वाला डिजाइन कैसा लगा है ये आप लोगों ने मुझे कॉमेंट सेक्शन में लाजमी से बताना है। क्या डिजाइन तो काफी ज्यादा अच्छा है। स्मार्टफोन की बैक पर पच्चीस परसेंट ऊपर वाला जो डिजाइन है वो ग्लोसी फिनिश के साथ देखने को मिलेगा और नीचे वाला जो पचहत्तर परसेंट वाला डिजाइन है वो आप लोगों को लेदर फिनिश के साथ देखने को मिलेगा, जो दिखने में काफी ज्यादा कूल लग रहा है। इसके अलावा भाई बैक पर दो बड़े रिंग देखने को मिलेंगे, जिनके अंदर आप लोगों को ट्रिपल कैमरास का सेटअप दिया जाएगा। ऊपर वाले रिंग के अंदर आप लोगों को मेन सेंसर प्रोवाइड किया जाएगा जो कि चौंसठ मेगापिक्सल का होगा और नीचे वाले रिंग के अंदर आप लोगों को दो कैमरे देखने को मिलेंगे, दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और दो मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर, जो कि ऑलमोस्ट यूजलेस कैमरे हैं, इनका कोई भी काम नहीं है। आप लोग मेन सेंसर को लेकर ही चलें जो कि चौंसठ मेगापिक्सल का है, वही वर्क करेगा। लेकिन कैमरास की क्वालिटी काफी ज्यादा डिसेंट देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं एंड्रॉइड वर्जन की, तो ये smartphone out of the box Android twelve के साथ आएगा। हाई यूएस एट पॉइंट सिक्स देखने को मिलेगा जो कि tecno की तरफ से आने वाला एक लेटेस्ट you आई है। चिपसेट की बात करूं, चूंकि ये स्मार्टफोन एक फाइव जी स्मार्टफोन होने वाला है, तो भाई स्मार्टफोन के अंदर आप लोगों को एक फाइव जी चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि मीडियाटेक की तरफ से आता है। मीडियाटेक Dimensity एट टेन जो कि सिक्स नैनोमीटर की फैब्रिकेशन पर बेस करता है, लेकिन परफॉर्मेंस के लिहाज से काफी ज्यादा अच्छा चिपसेट है, चाहे वो गेमिंग परफॉर्मेंस हो या फिर स्मार्टफोन की ओवरऑल परफॉर्मेंस हो, हर चीज में ये चिपसेट जो है वो आप लोगों को बेहतरीन परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा।
मेमोरी वेरिएंट की बात करूँ तो भाई स्मार्टफोन के दो वेरिएंट ग्लोबली मार्केट में लॉन्च किए गए हैं, आठ जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी रोम वाला, आठ जीबी रैम और दो सौ छप्पन जीबी रोम वाला। इसी के साथ डुअल सिम का स्लॉट भी दिया जाएगा। फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करते हैं तो स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ फेस अनलॉक का ऑप्शन भी प्रोवाइड किया गया है। और गाइस लास्ट में बात करते हैं बैटरी की, तो ये स्मार्टफोन टाइप सी के साथ आएगा। पांच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी है जिसके साथ तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया जाएगा, यानी कि ये smartphone within one hour and twenty minute zero to hundred full हो जाएगा। सो ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के लिहाज से देखा जाए तो नो डाउट ये स्मार्टफोन स्पेसिफिकेशन के लिहाज से काफी अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है, क्योंकि इस स्मार्टफोन को ग्लोबली मार्केट में तीन सौ डॉलर की प्राइस में लॉन्च किया गया है। अगर तीन सौ डॉलर को पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट किया जाए तो राउंड अबाउट बासठ तिरसठ हज़ार रुपये बनते हैं और बासठ तिरसठ हज़ार की प्राइस में ये स्मार्टफोन जो है वो वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि ये आप लोगों को एक फाइव जी चिपसेट भी प्रोवाइड कर रहा है और बाकी स्पेसिफिकेशन भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रहा है। खैर प्राइस का आइडिया मैं दे चुका हूं कि स्मार्टफोन की पाकिस्तानी मार्केट में एक्सपेक्टेड प्राइस साठ से पैंसठ हज़ार रुपये है। अगर इस प्राइस रेंज के अंदर आता है तो भाई वैल्यू फॉर मनी होगा, क्योंकि फाइव जी चिपसेट आता है स्मार्टफोन के अंदर। लॉन्च डेट की बात करूं तो भाई नब्बे परसेंट चांसेस हैं कि भाई ये स्मार्टफोन हमें पाकिस्तानी मार्केट में देखने को मिलेगा, यानी कि फाइव जी वाला जो वेरिएंट है tecno camon nineteen series का वो पाकिस्तानी मार्केट में डेफिनेटली लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि भाई पाकिस्तानियों को भी तो दिखाना है ना भाई आर्ट एडिशन वाला फोन, तो इसलिए भाई फाइव जी वाला वेरिएंट जो है वो पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। वैसे गाइस आप में से tecno camon nineteen series का पाकिस्तान में कौन कौन वेट कर रहा है और कौन से फोन का वेट कर रहा है tecno camon nineteen series में से किस स्मार्टफोन का आप लोगों को ज्यादा इंतजार है, let me know in the comment section. उम्मीद करता हूं गाइस आज की वीडियो आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।